लेकिन मैं जो देख करके आया हूं 19 दिन PGI में मैं वो सच्चाई आपको बताना चाहता हूं सदन के माध्यम से उत्तर प्रदेश को बताना चाहता हूं और सदन के माध्यम से अपने सभी मानियों को भी बताना चाहता हूं कि कोई गलत फैमी में न रहे हम तो ये कहेंगे भग लोगों के बीच नहीं है सर्गी चेतन सिंग चौहान जी मैं तेरा नंबर बेट पर था और वो 14 नंबर बेट पर थे अगर नेता सदन सुनेंगे तो आप भी आश्चर रह जाएंगे मैं 11 जुलाई को दुपहर में एड्मिट हुआ और मानी मंती जी 11 जुलाई की साम को पांच बजे एड्मिट हुए और अब मैं जो कहने जा रहा हूँ वो दुर्भाग्य है हमारा भी मन्यों का भी और जो लोग अस्पताल में भरती हो रहे हैं उनका आठ लोगों का वार्ड मानी जी आठ लोगों का वार्ड जहां आठ क्रोना संक्रमित लोग होते हैं डाक्टरों की नर्शों की और वहाँ की टीम आती है तो केट से पूछते हैं कि चेतन कौन है तो मानी मंती जी क्योंकि बहुत सरल थे उन्होंने हाथ खड़ा किया टीम आती है उन्होंने का चेतन आपको कब हुआ कोरोना तो उन्होंने अपनी बात बताई तो फिर एक दूसरा स्टाफ बोलता है चेतन क्या करते हो तुम वो कुर्था पैजामा में थे मैं तो पैंट सर्ट में था करते है तो मानी मंती जी ने कहा कि मैं कैमिलेट मंत्री हूँ तो एक स्टाफ ने कहा कि कहा के तो उन्होंने कहा उट्तर प्रदेश सरकार तो मैं सोच रहा था कि ये लोग कैसे इस बत्मी जी से बात कर सकते हैं लेकिन मुझे ये भरोसा हुआ कि जब मानी मंती जी ने कह दिया कि मैं उत्तर प्रदेश सरकार का कैबलेट मंत्री हूँ तब सायद वो चेतन जी कहेंगे या थोड़ा आधर करेंगे लेकिन ये सुनने के बाद भी जब PGI के स्टाप ने कहा कि चेतन तुमारे घर में और कौन-कौन संक्रमित है तो मुझे गुसा भी आया, दुख भी हुआ और सरकार पे भी गुसा आया मतब सरकार का इतना भी दवाव नहीं है वाई कैबिनेट मंत्री के बाद कौन होता है मुख्य मंत्री तिसका मतब उत्तर प्रदेश में केवल योगी आधित नाजी का सम्मान होगा अगर सर्मा जी को कुरोना हो गया तो आपके साथ क्या बेवहार होगा आप सोच नहीं सकते हम नहीं चाहते हैं हम तो भगवान से प्राथना करेंगे कि आप तो नहीं किसी को नहीं हो लेकिन उसके बाद मानिवर मुझे जब गुस्सा आया मैं अपना गुस्सा नहीं रोप पाया तो मैंने डाक्टर से कहा कि आप जानते हैं कौन है चलिए आप नहीं प्रभाव में आ रहा है कि ये योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री है ये वो हैं जो देश के लिए क्रिकेट खेलते थे तो उस डाक्टर ने का अच्छा ये वो चेतन है और ये कहते हुए डाक्टर और स्टाप पूरा चला गया वो दो दिन तक हमारे बगल में रहे मतलब कोई मतलब वो मैं ये कह सकता हूँ कि जिस घुटन में थे वो मानिस सर्मा जी नहीं महसूस कर सकते और मुझे जो सब्द नहीं कहना चाहिए वो कुरोना से हमको आपको छोड़के नहीं गए सरकार की आवेवस्था से हमको आपको छोड़के गए मतलब इतना गंभीर मामला और मानिवर मैं दूसरी बात बता रहा हूँ मैं उन्नी समात कर दूंगा अब हमारा क्यों दर्द सुन लिए मैं उन्नीस दिन तक एड्मिर था ग्यारुए दिन हमारी फिर टेस्ट हुआ मैं फिर पाश्ट्यू आ गया फिर चार दिन बात टेस्ट हुआ फिर पाश्ट्यू आ गया हमारे माननी राश्ट्री अद्यक्स हमारे नेता माननी अक्लिस यादो जी ने फोन से हमसे कहा कि सरकार का सासना देश हो गया है कि तुम घर पर रह करके ठीक हो सकते हो इस सरकार की बेवस्था पर भरोसा मत करो और जांच करा करके आप लिख करके देख आओ कि हमको इलाज नी कराना हम होम कॉरंटीन रहना चाहते हैं अब मैं वो बात बताने जा रहा हूं मानिवार आ नर्स ने कहा कि आप पाश्ट्यू हैं डाक्टर की टीम आई उन्होंने कहा कि आप पाश्ट्यू हैं या नहीं हैं हमको दूसरा टेस्ट करना पड़ेगा हमारा सुबह दूसरा टेस्ट हुआ जब दूसरा टेस्ट हुआ जब साम को मैंने कहा कि हमारी रिपोर्ट के आई तो उन्हों ने कहा कि आपका रेपर बदल गया था इसलिए साम को तीसरा टेस्ट होगा जब तीसरा टेस्ट हुआ तो सुबह हमने पूछा कि हमारी रिपोर्ट क्या है तो डाक्टरों ने कहा कि आपका सेंपल बदल गया इसलिए आपका चोथा टेस्ट होगा हमारा चोथा टेस्ट हुआ चोथे टेस्ट में मानवर जानते क्या हुआ जब हमने रिपोर्ट पूछा तो उन्हों ने कहा कि आपका फारम तो वहां चला गया था लेकिन सेंपल नहीं तो हमने का पांचवा कर लो हमारा पांचवा टेस्ट हुआ और मैंने लिखित में दिया कि हमको पीजी आई में इलाज नहीं कराना है हम घर में रहकर कि जो सरकार के निर्देश हैं उनको पालन करते हुए हम स्वश्थ हो जाएंगे मैं पहला पेसंट हूँ सरकार के निर्दे डाक्टर भगवान की तरह दिखता हमको भी 19 दिन भगवान की तरह दिखा और हम भगवान की तरह मानते हैं लेकिन ये आप विवस्था आखिर कैसे ही